नुट्सकार फ्रेंड्स स्वागत है आपका तरिपता की रसोई में तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बड़ी खास रेसिपी के बारे में बताने वाली हूं जिसे हम कठर के नाम से जानते हैं उसे कैसे बनाया जाता है आज मैं आपको उसका सारा प्रोसे step by step बना के दिखाने वाली हूं तो आएंस और इस वीडियो को देखने के बाद आपका भी से बनाने का अंदाज बिलकुल बदल जाएगा तो चलिए कठर की सब्जी बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करती हूं अगर आप चैनल पर पहली वार आये हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में वेल आइकन भी प्रेस करें यसे ही काट लीजिएगा आप तो सबसे पहले आप सरसों का ते ले लेंगे इसको हाथों पर लगा लीजिएगा क्योंकि जब हम कठर को काटते हैं तो इसका जो दूद निकलता है वो हमारे हाथों पर चिप कर जाता है जिससे इसको काटने में बहुत मुश्किल होती है तो पहले हम कठर को जील लेते हैं तो कठर को हमने काट लिया है देखिए इसके बीज भी नहीं निकाले हैं हमने क्योंकि इनका बहुत अच्छे से टेस्ट आता है तो इसको काटने के बाद इसको आप अच्छे से धो लीजिएगा और इसके लिए हमें सभी की जरूरत पड़े की एक टमाटर ले लिया है हमने और मीडियन साइज का प्याज काट लिया है लसन, अद्रक और इस तरह से हमने हरी मिर्च काट ली है तो सबसे पहले कटहर को हमें फ्राई करना पड़ेगा अब हम गैस अन कर लेते हैं अब डालते हैं हम इसमें तेल फ्राई करने के लिए थोड़ा ज्यादा तेल लगेगा क्योंकि इससे ज्यादा जल्दी फ्राई हो जाएगा हमारा कटहर बाद में आप इस तेल को अलग से रख सकते हैं निकाल कर तेल हमारा गरम हो गया है तो अब हम दालते हैं इसमें कटहर आप थोड़ा थोड़ा करके दालते जाएगा कटहर जब तक हलका ब्राउना हो जाए तब तक इसको आप ऐसे ही रखिएगा अब कटहर को फ्राई करने के बाद जो तेल वच गया था उसको हमने निकाल लिया है तो चलिए अब कटहर को तड़का लगाते हैं साबत धनियाद डालेंगे इसमें साबत जीरा इनको अच्छे से चटकने देंगे फिर हम इसमें प्याज एड करेंगे अब हम इसमें प्याज एड करते हैं अब डालेंगे इसमेल असन प्याज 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 अद रहें इनको अच्छे से ब्राउन होने देंगे, तभी हम इसमें टमाटर एड़ करेंगे, अब हम इसमें टमाटर एड़ करेंगे, अब एक चमच नमक डालेंगे, आप अपने स्वादन सार का मिया ज़्यादा डाल सकते हैं, एक चमच हल्दी पाउडर, मिर्च भी आप अपने स्वादन सार डाल सकते हैं, अगर तीखा खाना पसंद हो तो आप एक चमच भर के डाल दीजिएगा, एक चमच हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ी आता है, थोड़ी सी घटास हो जाती है, अब हम इसमें मिर्च डालेंगे, तमाटर भी हमारा अच्छ से गल गया है, अब हम इसमें अड़ करेंगे, अब आप इन मसालों को इच्छी से मिक्स कर दीजिएगा, अब हम इसको मीडियम आंच पर धक्कर रखते हैं, आप बीच बीच में इसको चेक करते रहिएगा, ताकि यह जलना जाए, मीडियम आंच कर लीजिएगा, अब हम चेक कर लेते हैं, कि हमारा कठर रेडी हो गया है, नहीं, देखी कितना अच्छा कलर आ गया है इसमें, अब आप इसको ऐसे चेक कर सकते हैं, कि अच्छे से गल गया है, यह नहीं, यह गल गया है, पर अभी थोड़े वीज गलना वाकी है, तो हम 2-3 मिंट के लिए इसको फेसे ढखके रख देंगे, ताकि वीज भी इसके अच्छे से गल जाएं, और 2-3 मिंट के बाद चेक करेंगे, अब हम चेक कर लेते हैं, कि कठर पक गया है, अच्छे से या नहीं, चेक करते हैं इसको, तो अब कठर पक कर तयार हो गया है, तो अब हम इसकी फ्रेटिंग करते हैं, तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को घर पर जरूर ट्राइ करें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करें, तो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ, बबाई, टेक कियर, बढ़िया, दो भी इसके साथ, बढ़िया, watch yे झर करेंगे, दो झांतरी किया येप झाली बॉटीं अल्म झाली, पिध जो मेंने किवेगे,